अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियोस के बारे में अफ्टेट जाएंगे सनावत में हर्याली के बीच फिल्म बनने की संभावना मुंबई से आकर दलने देखा लोकेशन मुल्पत्का से लेकर पातालपानी कालाकुंड शेत्र में फिल्म बननने की अनेक संभावना है इनी संभावनाओं को तलाशने के उद्धिश्य से मुंबई से एक दलने यहां पर आकर यहां की लोकेशन को देखा साथ ही यहां पर क्या-क्या कारिकर फिल्म का रिर्मान किया जा सकता है इस बात की जानकारी जुटाई मुंबई की लोकेशन डारेक्टर अपनी टीम के साथ मोटक का रिल्वे स्टेशन से पातल पानी का सफर तै कर फिल्म की शुटिंग के लिए उप्युक्त लोकेशन देखने निकले निमार की मीटर गेज रिल्वे ट्रेक और उसके आसपास की प्राकरतिक नजारे बॉलिविट को आकरशित कर रहे हैं हिंदी फिल्मों के लिए मोटक का से पातल पानी तक के जंगल, गुफा और सुरम में पहाडियों की प्राकरतिक छटा शुटिंग के लिए अलग ही जगह दिखाती है उसे ही देखने के लिए फिल्म बनाने वाली कमपनी का दल रेल पर सफर कर रहा है गुरुवार को उंकारेशर रोड मोटक का रेलवे स्टेशन पर हिंदी फिल्मों के लोकेशन डारेटर हर्श दवे से चर्चा हुई उन्होंने बताया कि हम इस शेतर की खुबसूरत लोकेशन की तलाश कर रहे हैं हम जो फिल्म बनाएंगे उसकी तीम एक्शन और मनोरंजक होगी इसमें मशूर अभिनेता सन्नी देओल और अमिशा पटेल की संभावना है फिल्म के नाम का चैन नहीं हुआ है फिर भी हिंस है कि फिल्म में मीटर गेज रेल की शूटिंग यह दरशाएगी सतर असी के दशक की स्टोरी पर फिल्म बनेगी कुछ इतिहास को भी बिलॉंग करेगी दवे के साथ साउट के कलाकार भी थे जिससे यह तय है कि साउट की फिल्म भी इसी शेत्र में बनेगी अगर इस फिल्म को नाम दिया जाए तो क्या देनेगी बिजियाना न्यूस दिमार्ट रिपोर्ट सनावत